World cup 2023 में Team India ने अपनी जबरदस्त शुरुआत की है। लगातार 5 मुकाबले भारत अब तक जीत चुका है और अब नजरें इंग्लैंड के खिलाफ रविवार को होने वाले मुकाबले पर सबकी टिकी हुई है। क्या Team India का जीत का कारवां बरकरार रहेगा या फिर इंग्लैंड भारत के इस कारवां पर रोक लगा पाएगी, ये देखने वाली बात रहेगी। लेकिन इस मैच से पहले Team India के लिए एक बुरी खबर है। बांग्लादेश के खिलाफ हुए मुकाबले में hardik pandya चोटिल हो गए थे। इसके बाद बेंगलुरु में उनका रिहैब चल रहा था। खबर आई थी कि न्यूजीलैंड वाले मुकाबले में वो नहीं खेलेंगे, लेकिन लखनऊ में होने वाले इंग्लैंड के खिलाफ मुकाबले में वो Team India को ज्वाइन करेंगे। आ रही ताजा खबरों के मुताबिक hardik pandya हो सकता है कि इस मुकाबले में भी ना खेलें। और इतना ही नहीं, खबर तो ये भी है कि इंग्लैंड के साथ साथ श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले में भी hardik pandya अनअवेलेबल हों। लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक hardik pandya ने अभी तक अपनी गेंदबाजी शुरू नहीं की है। hardik pandya को लेकर मेडिकल टीम कुछ दिन और इंतजार करेगी और उम्मीद जताई जा रही है कि दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ होने वाले मुकाबले के लिए hardik pandya अवेलेबल हो पाएं। इस वीडियो में फिलहाल अभी इतना ही है। ये वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें और वर्ल्ड कप से जुड़ी हर खबर जानने के लिए Khabar Bebak को सब्सक्राइब करना ना भूलें।